हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस चैनल Avi Vision में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारे द्वारा UGC NET political science 2020 के लिए एमसीक्यू का टेस्ट सीरीज चलाया जा रहा है और आज ये हमारे टेस्ट सीरीज का पार्ट फोर होगा। और आप सभी से निवेदन है कि आप सभी लोग इन टेन मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करने की ज़रूर प्रयास करना ताकि आपको पता चल सके कि आपकी preparation कैसी है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो सेशन। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि नीचे दो सूचियां दी गई है, सूची फर्स्ट में प्रतिपादक और जबकि सूची सेकंड में अवधारणाएं दी गई है। इन दोनों सूचियों को सुमेलित करना है और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चुनाव करना है। सूची फर्स्ट में प्रतिपादक है और सूची सेकंड में अवधारणा है। ए है हमारा एसपी हंटिंगटन, बताना है कि इनसे जुड़ा हुआ कॉन्सेप्ट क्या है। Robert A Dahl, Kenneth Boulding, Fernando H Cardoso, इनसे जुड़े हुए कॉन्सेप्ट यहाँ दिए गए हैं। संबंधित विकास निर्भरता, राजनीतिक अनुरूपण, राजनीतिक पतन, बहुतंत्रीय लोकतंत्र। तो नीचे दिया गया कूट में से सही उत्तर का चुनाव करना है। बताइए कि कौन से जो स्कॉलर हैं वो किस कॉन्सेप्ट के साथ जुड़े हुए हैं, बताइए। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। आपको मैं दस सेकेंड का टाइम देता हूं, आप बताइए और अंत में आप अपना जो स्कोर है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें। देखिए, एसपी हंटिंगटन जो है वो पॉलिटिकल डिक्लाइन के साथ अर्थात राजनीतिक पतन के साथ जुड़े हुए हैं। रॉबर्ट ए डहल बहुतंत्रीय लोकतंत्र के साथ जुड़े हुए हैं। जैसा कि मैंने पिछले टेस्ट सीरीज के क्वेश्चन में रॉबर्ट ए डहल के बहुतंत्रीय लोकतंत्र के अवधारणा के बारे में चर्चा की थी। केनेथ बाउल्डिंग, केनेथ बाउल्डिंग जो है वो राजनीतिक अनुरूपण के साथ जुड़े हुए हैं और फर्नांडो एच कार्डोसो संबंधित विकास निर्भरता के साथ जुड़े हुए हैं। That means कि ए का हमारा थर्ड और बी का फोर, ए का थर्ड, बी का फोर, सी का सेकेंड, सी का सेकेंड और डी का फर्स्ट, यानी ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर होगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखिए, दो क्वेश्चन टू है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक अभिकथन ए है और दूसरा तर्क आर है। एसर्शन और रीजन का क्वेश्चन है। ऐसे question UGC NET political science में बहुत पूछे जाते हैं या अन्य जो सब्जेक्ट हैं उनमें भी पूछे जाते हैं। कथनों को ध्यान से पढ़ना है और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करना है। अब ये कथन में दे रखा है कि संघवाद का सार संस्थागत या संवैधानिक संरचना में नहीं अपितु स्वयं समाज में ही है।
और तर्क में दे रखा है कि गठबंधन सरकारें विजातीय समाज में सरकार का सर्वाधिक उपयुक्त रूप है। कूट में से हमको चुनाव करना है। ऑप्शन ए है ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या है। ऑप्शन बी है ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। ऑप्शन सी है हमारा कि ए सही है परंतु आर गलत है, और ऑप्शन डी है ए गलत है परंतु आर सही है। तो बताइए कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़िए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की पूरी कोशिश कीजिए कि क्वेश्चन को हम कैसे अटेम्प्ट कर सकते हैं। बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी, ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। क्यों? क्योंकि देखिए अभिकथन में हमारा संघवाद दैट मीन्स फेडरलिज्म से संबंधित बात किया गया है कि संघवाद का सार संस्थागत या संवैधानिक संरचना में नहीं अपितु स्वयं समाज में ही है, और जबकि तर्क आर में गठबंधन सरकार के बारे में बात किया जा रहा है। तो ये दोनों अपने अपने जगह सही हैं, लेकिन आर जो है वो ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है, तो इसलिए ए और आर दोनों सही होगा परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं होगी। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर होगा। तो आपको अपना आंसर मिल गया। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। फर्स्ट है मौलिक अधिकार राज्य के कृतियों को सीमित करता है और नीति निर्देशक सिद्धांत राज्य को कुछ कार्य करने का अनुदेश देते हैं। सेकेंड ऑप्शन है नीति निर्देशक सिद्धांत न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं है। थर्ड है यदि संविधान के भाग फोर में उद्धृत किसी निर्देशक सिद्धांत को लागू करने के लिए कोई कानून बनाया जाता है तो वह अनुच्छेद चौदह और उन्नीस द्वारा प्रदत्त मूल अधिकारों के उल्लंघन के आधार पर संवैधानिकता से प्रतिरक्षित होगा। फोर स्टेटमेंट है हमारा, निर्देशक सिद्धांतों को विधान द्वारा लागू करना होता है। तो नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव करना है। ऑप्शन ए है हमारा फर्स्ट और सेकंड सही है, ऑप्शन बी सेकंड और फोर सही है, ऑप्शन सी थर्ड और फोर सही है, और ऑप्शन डी फर्स्ट सेकंड और फोर सही है। तो बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा। आप स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़िए, आपको अपना आंसर जरूर मिल जाएगा, क्योंकि फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी दैट मीन्स की directive principles of state policy हम लोग इंटर से पढ़ते आ रहे हैं। आईए बीए एमए ये तीनों ही क्लास में हमने पढ़ रखा है इसे। तो मैं आशा करता हूँ कि इस क्वेश्चन को आप आसानी से अटेम्प्ट कर पाएंगे। बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा।
देखिए, फर्स्ट स्टेटमेंट है कि मौलिक अधिकार राज्य के कृतियों को सीमित करता है। बिल्कुल, मौलिक अधिकार राज्य के कृतियों को सीमित करता है, ये बात बिल्कुल सही है। जबकि नीति निर्देशक सिद्धांत राज्य को कुछ कार्य करने के अनुदेश देते हैं। बिल्कुल, ये भी बात बिल्कुल सही है कि राज्य के जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, दैट मीन्स कि हमारा जो directive principles of state policy हैं, वो स्टेट को कुछ कार्य करने का निर्देश देते हैं या अनुदेश देते हैं। नीति निर्देशक सिद्धांत न्यायालयों में परिवर्तनीय नहीं है। बिल्कुल ये भी बात सही है कि नीति निर्देशक सिद्धांत न्यायालयों में प्रवर्तनीय नहीं है। यदि संविधान के भाग फोर में उद्धृत किसी निर्देशक सिद्धांत को लागू करने के लिए कोई कानून बनाया जाता है तो वह आर्टिकल 14 और 19 द्वारा प्रदत्त मूल अधिकारों के उल्लंघन के आधार पर संवैधानिकता से प्रतिरक्षित होगा। ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। ऐसा कोई बात नहीं कहा गया है संविधान में कि यदि संविधान के भाग फोर में उद्धृत किसी निर्देशक सिद्धांत को लागू करने के लिए कोई कानून बनाया जाता है तो वह अनुच्छेद 14 और 19 द्वारा प्रदत्त मूल अधिकारों के उल्लंघन के आधार पर संवैधानिकता से प्रतिरक्षित होगा, ऐसी बात नहीं की गई है। स्टेटमेंट फोर है हमारा, निर्देशक सिद्धांतों को विधान द्वारा लागू करना होता है। बिल्कुल सही बात है कि निर्देशक सिद्धांतों को विधान द्वारा लागू करना होता है। तो इसमें स्टेटमेंट फर्स्ट, सेकंड और फोर सही है, लेकिन स्टेटमेंट थर्ड हमारा इनकरेक्ट है। तो देखिए फर्स्ट, सेकंड और फोर, ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो आपको अपना आंसर मिल गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन फोर है हमारा, ल्यूकस द्वारा वर्णित शक्ति के तीन रूपों में निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? पावर के जो फॉर्म्स बताए गए हैं ल्यूकस के द्वारा, तो वो जो फॉर्म्स हैं उनमें से तीन फॉर्म्स बताए गए हैं और तीन जो रूप बताए गए हैं वो तीन रूपों में से कौन सा हमारा इसमें नहीं है, उसका चुनाव हमें करना है। तो बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा, बताइए। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमारा होगा ऑप्शन, ऑप्शन बी, क्षमता अभिवर्धन। ल्यूकस द्वारा वर्णित शक्ति के जो तीन रूप बताए गए हैं उनमें निर्णय निर्माण, विचार नियंत्रण और कार्य सूची तय करना, ये तीनों शामिल है, लेकिन क्षमता अभिवर्धन शामिल नहीं है, तो इसलिए ये हमारा राइट आंसर होगा। इसमें क्वेश्चन पूछा था कौन सम्मिलित नहीं है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन फाइव है हमारा, राजनीतिक समाजीकरण के प्रमुख अभिकर्ता कौन है? इनमें से आपको बताना है कि इनमें से राजनीतिक समाजीकरण के प्रमुख अभिकर्ता कौन है।
बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए है परिवार और विद्यालय, बी परिवार और सामाजिक वर्ग, विद्यालय और समकक्ष समूह, और ऑप्शन डी है समकक्ष समूह और सामाजिक वर्ग। बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन को तो आप जरूर अटेम्प्ट कीजिए। पॉलिटिकल सोशलाइजेशन I A B A M A से आप पढ़ते आ रहे हैं। बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा परिवार और सामाजिक वर्ग। ऐसे तो यहाँ पर जितने भी ऑप्शन में दिए गए हैं वो सभी राजनीतिक समा, समाजीकरण के अभिकर्ता हैं, लेकिन यहाँ प्रमुख अभिकर्ता के बारे में पूछा गया है। मेन एजेंट्स क्या होगा इन ऑप्शन में से? परिवार और सामाजिक वर्ग इनका मेन एजेंट्स होता है। देखिए राजनीतिक समाजीकरण क्या होता है? पॉलिटिकल सोशलाइजेशन आप पढ़ते आ रहे हैं। राजनीतिक समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से राजनीतिक समुदाय के सदस्य अपने समाज की राजनीतिक संस्कृति को आत्मसात करते हैं, और इसके अंतर्गत अगर देखा जाए तो वे अपने शैशव काल से ही, मतलब बचपन से ही ऐसी अभिवृत्तियां, मान्यताएं और व्यवहार के प्रतिमान सीख लेते हैं जो उनके समुदाय की राजनीतिक संस्थाओं और प्रक्रियाओं को वैधता प्रदान करता है। अतः यह कह सकते हैं हम कि राजनीतिक समाजीकरण के परिणाम स्वरूप व्यक्ति अपने समाज के राजनीतिक जीवन के प्रति अनुकूल दृष्टिकोण बनाता है, अपने समाज, राष्ट्र या राज्य के प्रति निष्ठा विकसित करता है और सत्ता के प्रति सम्मान का भाव रखना सीखता है। और इस प्रक्रिया में व्यक्ति का परिवार, उसके जो मित्र मंडली हैं, शिक्षण संस्थान है या अन्य बड़े-बड़े जो समूह हैं, जो ग्रुप्स हैं, वो प्रमुख अभिकर्ता के रूप में भूमिका निभाते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमारा पूछा था कि प्रमुख अभिकर्ता क्या होगा, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा परिवार और सामाजिक वर्ग। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन सिक्स है हमारा, नीचे दो सूचियां दी गई है। सूची फर्स्ट में पुस्तक, जबकि सूची सेकंड में उनके लेखक हैं। इन दोनों सूचियों को सुमेलित करना है और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए हमें सही उत्तर का चुनाव करना है। सूची फर्स्ट है पुस्तक और सूची सेकंड में लेखक है। ए है British political parties, political parties, option C है कंपैरेटिव गवर्नमेंट एंड इंट्रोडक्शन और डी है comparative politics quest for theory. सूची सेकंड में उनके जो राइटर हैं, ऑथर का नाम दिया गया है। फर्स्ट है Robert Michels, second Robert Mackenzie, third है जेम्स ए बिल और रॉबर्ट एच हार्डग्रेव और फोर है जीन ब्लॉन्डेल। तो बताइए कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। देखिए ऐसे क्वेश्चन में अगर आपको एक बुक और उसके स्कॉलर का और उसके ऑथर का नाम अगर आपको पता है तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। बहुत क्वेश्चन में ऐसा होता है, ऐसा ऑप्शन में दिया हुआ रहता है कि आप इस क्वेश्चन को आराम से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, बताइए। देखिए इस क्वेश्चन में अगर आपको किसी एक स्कॉलर का भी बुक का नाम पता है तो आप आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। देखिए आप रॉबर्टो मिचेल्स के बारे में तो पढ़े ही होंगे, अभिजनवादी सिद्धांत के एक स्कॉलर हैं, एलिटिस्ट थ्योरी इनके द्वारा दिया गया है और विल्फ्रेड पैरेटो भी उनके प्रतिपादक रहे हैं अभिजनवादी सिद्धांत के। तो देखिए पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो रॉबर्टो मिचेल्स के द्वारा लिखा गया है। ये पॉलिटिकल पार्टीज बुक जो है रॉबर्ट मिचेल्स के द्वारा लिखा गया है। तो आप कूट में वो देखिए कि बी का फर्स्ट कहाँ मैच कर रहा है, तो बी का फर्स्ट, तो बी का फर्स्ट हमारा मैच कर रहा है ऑप्शन डी में। ऑप्शन डी को देखिए, बी का फर्स्ट मतलब बी का फर्स्ट और कहीं किसी भी ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, तो हमारा करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन डी होगा। दैट मीन्स ए का ब्रिटिश पॉलिटिकल पार्टीज का, ब्रिटिश पॉलिटिकल पार्टीज का ऑप्शन टू होगा, ये रॉबर्ट मैकेंजी के द्वारा लिखा गया है। और बी का first political parties Robert Michels के द्वारा लिखा गया है। Option C comparative government and introduction, option C जो है इसका फोर होगा। दैट मीन्स कि ये बुक जो है ये जीन ब्लॉन्डेल के द्वारा लिखा गया है। Comparative politics quest for theory, ये बुक जो है जेम्स ए बिल और रॉबर्ट एच हार्डग्रेव के द्वारा लिखा गया है। तो आप इस तरह से एक स्कॉलर, एक ऑथर और उसके एक बुक का भी नाम अगर आपको पता है तो आप एलिमिनेशन मेथड का यूज करके आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं, आसानी से बना सकते हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन सेवन, निम्नलिखित में से किसने मोहनदास करमचंद गांधी के आगमन से पूर्व राष्ट्रवादी आंदोलन को आम लोगों के उलट वर्ग विशिष्ट का प्रतिनिधित्व करने वाले आंदोलन के रूप में वर्णित किया है? ए है जूडिथ ब्राउन, बी है माइकल ब्रेचर, सी है रविंद्र कुमार और डी है बिपिन चंद्र। बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? किन्होंने मोहनदास करमचंद गांधी के आगमन से पूर्व राष्ट्रवादी आंदोलन, दैट मीन्स कि नेशनल मूवमेंट को आम लोगों के उलट वर्ग विशिष्ट का प्रतिनिधित्व करने वाले आंदोलन के रूप में वर्णित किया है? बताइए।
देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा रविंद्र कुमार। रविंद्र कुमार ने मोहनदास करमचंद गांधी के आगमन से पूर्व राष्ट्रवादी आंदोलन को आम लोगों के उलट वर्ग विशिष्ट का प्रतिनिधित्व करने वाले आंदोलन के रूप में वर्णित किया है। तो ये स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है, आपको लर्न करना जरूरी है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, मौलिक कर्तव्यों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से जो स्टेटमेंट है वो सही नहीं है। सही नहीं है पर हमें फोकस करना है, सही नहीं है। मौलिक कर्तव्य फर्स्ट है, मौलिक कर्तव्य संविधान के आर्टिकल 51 ए में शामिल है। दैट मीन्स कि मौलिक कर्तव्य संविधान के अनुच्छेद इक्यावन क भाग चार भाग चार क में शामिल है। स्टेटमेंट टू है, मौलिक कर्तव्य बयालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा संविधान में अंतः स्थापित किए गए हैं। स्टेटमेंट थर्ड है, मौलिक कर्तव्य भारत में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति को पूरे करने होंगे। और स्टेटमेंट फोर है हमारा, ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य छियासवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2006 द्वारा जोड़ा गया है। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर को चुनाव करना है। बताइए कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो हमारा सही है। Very very most important question, fundamental duties से हमारा क्वेश्चन है। बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन को तो आपको ज़रूर अटेम्प्ट करनी चाहिए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। जो फंडामेंटल ड्यूटीज पढ़े होंगे बहुत आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, बताइए। देखिए स्टेटमेंट फर्स्ट है, मौलिक कर्तव्य संविधान के अनुच्छेद इक्यावन का भाग चार क में शामिल है। ये बात बिल्कुल सही है, आप लोगों को भी पता होगा। मौलिक कर्तव्य बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा संविधान में अंतः स्थापित किए गए थे, तो बिल्कुल सही, ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। मौलिक कर्तव्य भारत में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति को पूरे करने होंगे, ऐसा कहीं जिक्र नहीं किया गया है। ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य छियासवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2006 द्वारा जोड़ा गया है। ये स्टेटमेंट थर्ड जो है ये बिल्कुल इनकरेक्ट है और फोर स्टेटमेंट भी हमारा इनकरेक्ट है। कैसे इनकरेक्ट है, देखिए इस क्वेश्चन को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दे रहा हूं मैं। देखिए भारतीय संविधान के भाग चार क में अनुच्छेद इक्यावन क के तहत मौलिक कर्तव्यों का वर्णन मिलता है। ये बात तो आप सभी लोगों को पता है। सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, याद रखना आपको इस इस बात को कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा 10 मौलिक कर्तव्यों को संविधान में समाविष्ट किया गया था, जबकि ग्यारहवें कर्तव्य को छियासीवें संवैधानिक संशोधन द्वारा छियासीवें संवैधानिक संशोधन 2002 के द्वारा जोड़ा गया है, न कि 2006 द्वारा, 2002 के द्वारा जोड़ा गया है दोस्तों। इस तरह भारतीय संविधान में नागरिकों के लिए कुल 11 मौलिक कर्तव्य वर्णित हैं। इनमें से कुछ नैतिक कर्तव्य भी हैं और कुछ नागरिक हैं। तो देखिए इसमें स्टेटमेंट फर्स्ट और सेकंड हमारा बिल्कुल करेक्ट है और ऑप्शन थर्ड और ऑप्शन फोर हमारा इनकरेक्ट है। तो हमारा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव करना था, तो कौन से कथन सही नहीं है? तो थर्ड और फोर हमारा सही नहीं है, तो थर्ड और फोर हमारा ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नाइन है, किस संविधान किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा वन तथा वन्य जीवों के संरक्षण को राज्य से हटाकर समवर्ती सूची में डाला गया है? ऑप्शन ए है उनचालीसवां संवैधानिक संशोधन, बी है चालीसवां संवैधानिक संशोधन, ऑप्शन सी है इकतालीसवां संवैधानिक संशोधन, या फिर ऑप्शन डी है बयालीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम। बताइए किस अधिनियम के द्वारा वन तथा वन्य जीवों के संरक्षण को वन तथा वन्य जीवों के संरक्षण को राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में डाल दिया गया? बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा हमारा बयालीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा वन तथा वन्य जीवों के संरक्षण को राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में डाल दिया गया है। इसे राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची। देखिए बयालीसवें संवैधानिक संशोधन में क्या हुआ था? बयालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 1976 को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। बयालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 1976 को लघु संविधान अर्थात मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के भी नाम से जाना जाता है। ये बात आपको लर्न कर लेनी है, माइंड में फिट कर लेनी है। क्यों? क्योंकि आगे आने वाला आने वाले समय में NTA UGC NET इस क्वेश्चन को पूछ सकता है। यह सबसे महत्वपूर्ण संशोधन था। इस संविधान संशोधन द्वारा पांच विषयों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित कर दिया गया था, जैसे शिक्षा, वन, वन्य जीवों एवं पक्षियों का संरक्षण, नाप तौल और न्याय प्रशासन एवं उच्चतम और उच्च न्यायालय के अलावा सभी न्यायालयों का गठन और संगठन का जो प्रावधान है इसमें राज्य सूची से हटाकर, इन सभी को राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में डाल दिया गया था। इस संशोधन द्वारा प्रस्तावना में भी तीन नए शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष एवं अखंडता। और बयालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा एक चेंज और लाया गया था। इसने लोकसभा एवं विधानसभाओं के कार्यकाल को पाँच वर्ष से बढ़ाकर छः वर्ष कर दिया गया था। हालांकि अगर एक तरह से देखा जाए तो चवालीसवें संवैधानिक संशोधन जब आया था तो चवालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा इनके कार्यकाल को पुनः पाँच वर्ष कर दिया गया था। तो इस तरह से बयालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा बहुत बड़े स्केल पर चेंज लाया गया था कॉन्स्टिट्यूशन में, इसलिए इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा हमारा बयालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा वन तथा वन्य जीवों के संरक्षण को राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में डाल दिया गया था। तो आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपको इसका आंसर मिल गया। क्वेश्चन नंबर टेन है, किस संविधान संशोधन द्वारा एक ही व्यक्ति, very very most important question, आप सभी को जानना चाहिए एक political science के स्टूडेंट्स होने के नाते, कि किस संविधान संशोधन द्वारा एक ही व्यक्ति को एक या एक से अधिक राज्यों का, एक या एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल या संघ राज्य क्षेत्रों का उपराज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। बताइए किस संवैधानिक संशोधन द्वारा एक ही व्यक्ति को एक या एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल या संघ राज्य क्षेत्रों का उपराज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है? बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर होगा सातवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम 1956 के द्वारा एक ही व्यक्ति को एक या अधिक राज्यों का राज्यपाल या संघ राज्य क्षेत्रों का उपराज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। तो आशा करता हूं कि इस क्वेश्चन को आप समझ गए होंगे। दोस्तों, यदि हमारी यह वीडियो और यह टेस्ट सीरीज आपको पसंद आ रही हो तो हमारे इस एफर्ट को ज़रूर लाइक करें, कमेंट करें अगर आपको किसी भी तरह का डाउट हो, और इस वीडियो को अपने उन दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, उन दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें जो UGC NET exam और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर, preparation कर रहे हो। और ह-, अगर हमारी यह चैनल आप सभी लोगों को पसंद आ रही हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको political science की अपडेटेड वीडियोज आपको लगातार हमेशा मिलती रहे। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।